नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रेम और Devbhoomi Education Point में आपका मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले माफ़ी चाहता हूं, कुछ दिनों से अपनी व्यस्तता की वजह से यूट्यूब से दूर रहा और आज इस इन्फॉर्मेशन के साथ हम दोबारा यहीं से कंटिन्यू करेंगे और आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक share आप जरूर कीजिएगा और बाकी अपडेट्स पाने के लिए आप bell icon के साथ हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको जो है हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे और विभिन्न प्रकार के न्यूज़ इन्फॉर्मेशन स्टडी मटीरियल हम चैनल पर अपलोड करते हैं जो आपको जो है निश्चित रूप से फ़ायदा या लाभ पहुंचाएंगे। तो दोस्तों देखते हैं आज की वीडियो में क्या है आप लोगों के लिए खास, जानते हैं आज की इन्फॉर्मेशन क्या है आपके लिए। दोस्तों काफ़ी लंबे समय से आप देख रहे हैं कि कोई भी पोस्ट या कोई भी वैकेंसीज नहीं निकली हुई है, तो बेरोजगार इससे काफ़ी परेशान है। पढ़े लिखे नौजवान बेरोजगार हो चुके हैं, विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं की तैयारियां करते करते थक चुके हैं और वैकेंसीज और पोस्ट यहां पर कोई भी निकल नहीं रही है। तो इससे परेशान होकर जो है बेरोजगार संघ ने कुमाऊं ये सॉरी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के दफ्तर में प्रदर्शन किया। इस पर जो है आगे सचिवालय में भी कूच करने का बेरोजगार संघ का आ, का प्लान है। तो आज जो है सचिवालय भी कूच करने का बेरोजगार संघ ने सोचा है, यानी कि बात की है। तो दोस्तों देखते हैं पूरी न्यूज़ क्या है, क्या इस किस तरह से इसमें जो है क्या डिटेल निकल कर आए और क्या बात की जा रही है, और देखते हैं पूरी न्यूज़ इस पर क्या बनी है। दोस्तों सरकारी नौकरियों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की मांग को लेकर प्रदेश भर से पहुंचे लगभग 200 से अधिक बेरोजगारों ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का घेराव किया। इस दौरान बेरोजगारों ने आयोग के सचिव के सामने अपनी व्यथा रखी। देखिए कई समय से परेशान है, बहुत सारे लोग विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं की तैयारियां कर रहे हैं और कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ज्वाइन किए हुए हैं और अपनी परीक्षाओं की बहुत अच्छे से मेहनत कर रहे हैं, तैयारियां कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर वैकेंसीज नहीं निकल रही हैं, तो क्या फ़ायदा इतना कुछ करने का। तो इससे काफ़ी परेशान हैं और कई देखिए सात आठ महीने हो चुके हैं, एक भी भर्ती यहाँ पर नहीं निकली हुई है। तो युवाओं ने कहा कि इस वर्ष को सरकार जो है रोजगार वर्ष के रूप में मना रही है और दूसरी ओर सात महीने बीतने के बाद भी एक भी भर्ती नहीं हो सकी। घेराव करने पहुंचे युवाओं में अधिकतर कला वर्ग के थे। छात्रों का आरोप है कि प्रदेश में कला वर्ग के छात्रों के लिए भर्तियां नहीं निकाली जा रही हैं। घेराव करने वालों में वाले छात्रों में जो है संघ के अध्यक्ष थे, उपाध्यक्ष और संरक्षक सतपाल चौहान, मेहर राणा, बहुत सारे लोग अन्य जो है इतने सारे लोग यहाँ पर मौजूद रहे। और इसके बाद जो है आज इनका बेरोजगार संघ का प्लान है कि ये सचिवालय कूच करेंगे। इसके लिए बेरोजगार संघ से जुड़े युवा जो है देर शाम तक दून के कोचिंग संस्थानों में पढ़ रहे युवाओं का समर्थन जुटाने में लगे रहे और सभी की आम सहमति से संघ ने गुरुवार को सचिवालय घेराव करने का तय किया है। तो दोस्तों देखिए इस सिलसिले में संतोष बड़ोनी का कहना है कि 10% सवर्ण आरक्षण लागू होने के बाद हर विभाग से प्राप्त पदों की कमांड डिमांड को आरक्षण के हिसाब से संशोधन के लिए भेजा गया है। Lt है, ग्राम विकास अधिकारी है, JE सिविल है और सांख्यिकी अधिकारी पदों की डिमांड मिल चुकी है, लेकिन Lt पदों पर कोर्ट के एक आदेश जारी हुआ है, ठीक है। Lt पदों पर जो है कोर्ट, कोर्ट से एक आदेश जारी हुआ है, इस पर मामला स्पष्ट होने के बाद ही भर्ती निकाली जाएगी। शेष पदों पर विभागों से डिमांड मांगी गई है, डिमांड आने के बाद जल्दी भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी, ये कहना है संतोष बड़ोनी यानी कि सचिव अधीनस्थ चयन आयोग के। तो दोस्तों देखिए इस तरह से जो है विभिन्न आप देख रहे हैं रोज रोज जो है इस तरह से प्रदर्शन किया जा रहा है बेरोजगारों के द्वारा, और यहाँ पर कोई भी अभी तक कोई ऐसी गुड न्यूज़ नहीं आई है जिससे कि कुछ संतोष जो है बेरोजगारों में हो। देखिए विभिन्न प्रकार के प्रदर्शन करना लाजमी है, विभिन्न तैयार परीक्षाओं की तैयारियां कर रहे हैं और पता नहीं कब निकलेगी, और इस तरह से जो है सरकार के कानों में जूं तक नहीं रहती है। तो क्या कहा जाए इस पर आप जो है अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। आप भी अगर अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारियां कर रहे हैं तो हमारे ग्रुप से आप हमारे ग्रुप से जुड़े रहें, हमारे चैनल से जुड़े रहें। आपको विभिन्न प्रकार की न्यूज़ इन्फॉर्मेशन हम देते रहेंगे और स्टडी मटेरियल वगैरह हम जो है अपने चैनल पर अपलोड करते हैं जो आपके लिए निश्चित रूप से लाभदायक होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, बने रहिए आप हमारे साथ। इस वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।